इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics verma. तो दोस्तों आज हमारे पास जो है, मैं आज आपको बताऊंगा कि मल्टीमीटर से आप आईसी को कैसे चेक कर सकते हैं। और मैं चाहता हूं कि रिपेयरिंग करते समय जो दिक्कतें हमें आती हैं हमारे किसी सब्सक्राइबर भाइयों को ना आए। तो देखिए, इस मेरे पास आप छः आईसी है और छः आईसी के अंदर से हमारी जो है तीन आईसी ख़राब है और तीन आईसी हमारी सही है। तो हम किस तरीके से मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं कि हमारी आईसी में क्या-क्या दिक्कत आती हैं। दिक्कतें हमारे पास बहुत सारी आती हैं, लेकिन इस समय मेरे पास जो जो इन आईसीओ में दिक्कत है ख़राब आईसी के अंदर, वो मैं आज आपको दिखाऊंगा। तो इसके अंदर देखिए, पहले मैं आपको एक जो न्यू आईसी है उसको चेक करा देता हूँ। तो मल्टीमीटर को देखिए मैंने कंटिन्यूटी पर रख रखा है और जब मैं यहाँ पर मीटर को लगाता हूँ तो ये देखिए, जब हमने ये पिन पहले नंबर की पिन लगाई, इस पर देखिए रीडिंग आ रही है। दूसरे नंबर की पिन पे लगाई, उस पर भी देखिए रीडिंग आ रही है। तीन नंबर पे जब लगाई तो हाँ, यहाँ शॉर्टिंग दिखा रहा है, यानी कि हीट सिंक और ये दोनों हमारी आईसी शॉर्ट है। तो मतलब इसमें क्या हुआ कि ये जो हीट सिंक है, हमारी हीट सिंक जो है इस आईसी के अंदर माइनस वोल्टेज जाती है, तो ये हमारी जो इसलिए शॉर्टिंग दिखाता है। तीन नंबर पे जो है माइनस वोल्टेज है तो यहाँ शॉर्टिंग दिखाएगा, यानी कि जो ग्राउंड होता है वो यहाँ दिखाएगा। तो ये माइनस वोल्टेज जो है ये हीट सिंक पे जा रही है। अब देखिए हम चार नंबर पे चेक करते हैं, चार नंबर पे भी देखिए रीडिंग दिखा रहा है। पाँच नंबर पे जाएंगे, पाँच नंबर पे देखिए रीडिंग दिखा रहा है। अब हम आ जाते हैं, देखिए जो हमारी आईसी, अब देखिए ये दो आईसी है, ये दोनों आईसी जो है वो ख़राब है। तो ख़राब देखिए किस तरीके से है ये, इसको देखिए मैंने यहाँ पर मल्टीमीटर को लगाया, देखिए पिन नंबर वन पे रीडिंग आ रही है, उसी तरीके से जैसे पहले रीडिंग आ रही थी। पिन नंबर टू पे भी आ रही है और पिन नंबर थ्री पे देखिए इसके अंदर कंटिन्यूटी आ रही है, क्योंकि ये आईसी से इससे शॉर्ट रहता है। और पिन नंबर चार पे जब हम चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर भी बीप बोल रही है, यानी कि ये आईसी दो जगह शॉर्ट हो चुकी है। अगर कोई भी आईसी आपकी दो जगह शॉर्ट हो जाएगी तो ये आईसी आपकी ख़राब हो गई है। इसी तरीके से ये भी आईसी देखिए पिन नंबर वन पे भी देखिए रीडिंग सही दिखा रहा है, पिन नंबर टू पे भी एकदम सही दिखा रहा है, थ्री पे शॉर्टिंग है क्योंकि ये इससे शॉर्ट होती है, लेकिन पिन नंबर देखिए चार पे भी ये शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो दोस्तों ये जो पिन नंबर चार पे जो शॉर्टिंग दिखा रहा है, इसके अंदर क्या दिक्कत आई थी वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको कभी कोई होम थिएटर रिपेयरिंग में दिक्कत आएगी तो उसका सोल्यूशन आप निकाल सकते हो। इसमें क्या दिक्कत हो रही थी दोनों दोनों आईसी के अंदर कि जब मैं स्पीकर वायर को हटा देता था तो हमारा जो सेट है वो सीरीज के अंदर नहीं दिखाता था, और जो उसका जो दूसरे साइड का जो स्पीकर था वो बढ़िया तरीके से वर्क करता था, इस साइड का सही तरीके से वर्क नहीं करता था, उसके अंदर हमिंग ज़्यादा आती थी।
और इसके अंदर क्या होता था कि जैसे ही मैं स्पीकर वायर को लगाता था तो हमारा जो होम थिएटर था वो सीरीज के अंदर बताने लग जाता था कि सीरीज के अंदर शॉर्टिंग है। तो इसके अंदर इसी तरीके से ये दिक्कत थी। लेकिन जब मैंने इस आईसी को चेंज करा तो हमारा होम थिएटर बिल्कुल तरीके से सही हो गया। तो ऐसी प्रॉब्लम के अंदर क्या होगा कि अगर आप स्पीकर वायर को हटा देंगे तो आपका जो होम थिएटर बिल्कुल बढ़िया तरीके से वर्क करने लग जाएगा। और जैसे ही आप स्पीकर की आईसी को लगाएंगे, जो स्पीकर के कनेक्शन है, आप आप आईसी पे जैसे ही लगाएंगे वो आईसी जो आईसी जो है शॉर्टिंग दिखाने लग जाएगी, क्योंकि ये चार नंबर जो है वो हमारी आउटपुट होती है, स्पीकर आउटपुट, और स्पीकर की वायर लगते ही आईसी शॉर्ट हो जाती है, क्योंकि ये मीटर भी देखिए शॉर्टिंग ही दिखा रहा है स्पीकर आउटपुट पे। तो ये जो दोनों आईसी ख़राब है। अब देखिए इसमें एक आईसी ऐसी है जो मीटर से चेक कर रहे हैं तो बिल्कुल बढ़िया तरीके से चल रही है, लेकिन ये आईसी भी ख़राब है। अब ये आईसी किस तरीके से ख़राब है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए पहले हम क्या करेंगे, दो आईसी जो हमारे पास सही है हम उन दोनों आईसी की देखिए मीटर से कैलकुलेट करेंगे कि इसके अंदर जो रीडिंग है वो किस तरीके से दिखा रहा है। तो देखिए मैंने ग्राउंड को जो है पिन नंबर दो पे रख दिया, ये देखिए पिन नंबर दो पे जो मेरे ये ग्राउंड को रख दिया। और जब मैं पहले नंबर पे देखिए रीडिंग चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए सोलह कुछ रीडिंग आ रही है, सोलह सौ एक रीडिंग के आसपास आ रही है। पिन नंबर दो पे जब चेक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए रीडिंग आ रही है बारह बारह सौ सैंतालीस के आसपास। अब इसी तरीके से देखिए ये भी आईसी सही है तो मैं इसको भी चेक करता हूँ, इसके अंदर भी इसी तरीके से रीडिंग आनी चाहिए कि पिन नंबर पिन नंबर दो पे जब हम मीटर को लगाएंगे और पिन नंबर एक पे मीटर को लगाया तो देखिए इसमें भी उसी तरीके से मतलब कि सोलह सौ से कुछ ही पॉइंट कम है। और पिन नंबर दो पे जब चेक करते हैं तो यहाँ पर भी देखिए बारह सौ कुछ आ रहे थे, यहाँ भी बारह सौ कुछ आ रहे हैं। लेकिन इस आईसी के अंदर अब देखिए जो प्रॉब्लम है इस आईसी के अंदर, इसके अंदर क्या दिक्कत है कि ये जब होम थिएटर में लगी हुई थी तो पंद्रह से बीस मिनट चलने के बाद ये आईसी इतनी हीट हो जाती थी और आवाज़ जो है होम थिएटर की बिल्कुल बेकार हो जाती थी। तो आईसी ये देखिए अब जब मैं इसकी रीडिंग को चेक करूँगा तक है और यहाँ पर तेरह सौ रीडिंग पहुँच चुकी है, रीडिंग भी ज़्यादा दिखा रहा है और पिन नंबर वन जो है उसके उसके ऊपर कोई भी रीडिंग नहीं शो नहीं हो रही है। तो देखिए इस तरीके से ये आईसी ख़राब है, इसके अंदर कोई भी वायरिंग दिखाई नहीं रही है ये आईसी। और आईसी चेक करने का एक और तरीका क्या है कि जैसे ही आप सेट को ऑन करते हो और इस तरीके से हाथ रख के ये देख सकते हो कि अगर वो ज़्यादा हीटिंग कर रहा है तो वो आईसी आपकी तब भी ख़राब है, क्योंकि हमेशा होम थिएटर के अंदर दो तीन आईसी लगी होती है, किसी भी आईसी के ऊपर आप इस तरीके से हाथ रख के देख सकते हो, जब आईसी ज़्यादा ही हीट हो रही है सेट चालू करते ही तो वो भी आईसी आपकी ख़राब है, क्योंकि कुछ समय के बाद ये आईसियाँ जो हैं ख़राब हो जाती हैं, हीटिंग ज़्यादा करने लगती है और शॉर्ट भी हो जाती है। मीटर से मैंने आपको दिखाया कि किस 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 तरीके से ये चेक हो सकती हैं। एक बार आप जो है पहले दो आईसी लें सही और उसकी रीडिंग को नाप के देखें, फिर एक आईसी अपनी जो दूसरी आईसी है उसको भी लेके देखें कि उसकी रीडिंग कितनी आ रही है, तो उस तरीके से भी आप जो है आईसी को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।